नमस्कार, वेलकम टू केरियन मंद्रा 9.1, मैं अंकित यादव, आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका सौहत करता हूँ, जैसा कि थमनिल देखकर आप समझ सकते हैं कि आज ची क्लास में हम UPSC Pets 2022 के लिए अंकित भाटी सर की बुक लेकर के आए हैं, आज ची क्लास मे तो आज का जो टॉपिक हैं बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की क्लास में हम भारती सर्ज़त के बारे में पढ़ाएंगे, राजसभा, लोगसभा, विधानसभा और विधानपरश है, ठीक है, तो आज सी क्लास में एक complete टॉपिक देखेंगे ठीक है, बहुत ही इंपोर्टेंट, बहुत ही मज़िदार टॉपिक होने वाला है, तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, लाइक कर लीजे, शेयर कर लीजे और वीडियो के अंत में या फिर बीच में कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि ये सेशन आपको कैसा लगा और नेक्स सेशन आपको किस से लेटिड चाहिए चलिए समय बरबाद ना करते हुए, भरते हैं आपके दिमग की गागर में ग्यान का महा सागर तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं चलिए देखते हैं भारती संसत, राजसभा, लोकसभा, विधानसभा और विधानपरशद के बारे में ठीक है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं भारती संसत की संविधानिक इस्तिति, इस्तिति के बारे में जानते हैं भारत में सासन के परिचालन हे तू बिटिस साशन व्यवस्ता के समान संसधिय साशन व्यवस्ता को अपनाएगा ठीक है तो बिटिस जैसी मलबकि बिटेन जैसी संसद अपनाएगी अपनेए आगरी ठीक है संभिधान के अनुछेद 266-3 266 के तीसरे वाले अनुछेद में के अनुसार भारत में संचित इसको ब्रैकेट में दिया गया राज की संचित निदी मैंसे कोई धनरासी बिधी के अनुसार तथा इस संभिधान के उपवंदी प्रयोजन के लिए तता रीती के नियोजन के लिए की जाएगी ठीक है अन्निता नहीं ठीक है तो कोई भी राजशी जो निकाली जाएगी तो कोशन ये डारेक्ट बनता है कि संचित निदी किसमे दी रखी तो 266 में दी रखी है सिंपल सा कोशन में आपको ये बताऊ के तहत भारत की संचित निधी से धन नियोजन हेतू बिनी योग विधियक को संचत के द्वारा पारित होने के बाद ही संचित निधी से धन निकाला जा सकता है। बिधी निर्माण एम संबंदी अधिकार की बात हो रही है। किया जाना चाहिए। अगर कोई वित्ति से संबंदित कोई विधियक है, पैसे संबंदित कोई विधियक है, तो सबसे पहले वो लोगसवा में जाएगा। ठीक है, लोगसवाई उसको मदब सुरुबात करेगी उसकी ठीक है, अब बात करते हैं बित्ति अधिकार मदब पैसे वाले अधिकार की बात हो रही है। ठीक है, तो देखते हैं, बारसिक बचट अनुदानों को स्विकृत करने का अधिकार संसद को मिला हुआ है, विवारी दृष्टी से संसद के बित्ति अधिकारों का अर्थ है कि लोगसवा का बित्ति अधिकार, ठीक है, लोगसवा की बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि इस म केवल मात्र 14 दिन तक ही रोख सकता ठीक है तो अगर कोई भी विद्यक लोगसवा से पास हो करके धन का विद्यक राजसवा में जाता तो वो केवल उसे 14 दिन के लिए ही रोख सकता राजसवा आगे देखते हैं कार पालका पर नेंतर संबंधी अधिकार संसत के दोनों सदनों के सदस्यों को मंत्री परिशद के सदस्यों अर्थात प्रदान मंत्री सहित सभी मंत्रियों से प्रशन पूरक प्रशन पूछने तथा उनके कार्यों के आलोशना करने का अधिकार होता है सभी मंत्री परशद के सदस जो होते हैं आपस में ये दूसरे से प्रसंद पूछते हैं ये अधिकार है सम्मिदान संसोधन संबंदी अधिकार अब सम्मिदान संसोधन कैसे होगा तो ये कोश्चन जरूर बनता है अनुछे 32, 368 समिधान के अनुशे 360 के अनुशार भारती संसत को समिधान में शंशोधन करने का अधिकार प्राप थे 1967 में गोलक नाथ बनाम पंजाब राज के प्रसिद मुकदमों के निर्णे को बदल कर 1973 में केशवानन्द भारती मुकदमे के एतिहासिक निर्ण में इसे बैद गोशित किया गया कि समिधान के मूल सवरूप में बदलाब शंशोधन द्वारा नहीं किया सकता ठीक है जो मूल सवरूप बनाया गया समिधान का उसमें छेड़चाण नहीं किजाई पर उसमें हम कोई नई चीज जूड़ सकते हैं पर उसका जो वैसा मूल ढाचा है वो चेंज नहीं होना चाहिए अब बात करेंगे हम भारती संसद की सीमा है क्या-क्या सीमा है कितन कितना कहां तो ये वर्क कर सकता है तो सम्मिधान के अनुछेद 241 के द्वारा अधिकतित किया गया है कि विवस्थापन सक्तियों का प्रयोक संसद सम्मिधान के अनुसार ही करेगी, सम्मिधान के अनुसारी सारे सक्तियों का यूज करेगी, सम्मिधान में ऐसे अनुछेद जो केंद राज सम्मंदों से आधे राज्यों के बिधान मंडल की पुष्टी आवश्यक है ठीक है आधे राज्यों के बिधान मंडल की ठीक है गोपा लन बना मदरास राज्य गोलक नात बना पंजाव राज्य तथा केशवनंद भारती के मामले में नियाले ने संसत की सक्ति को मर्यादित किया है मतलब सं सीमाओ के साथ ही संसत को विधान निर्माण के संबंद में जन्मत अंतराश्टिय कानून के का आदर करना होता है इस सीमाओ से इस पस्ट है कि भारत की संसत ब्रिटिस संसत के समान सारव भौम निकाय नहीं है ठीक है तदह भारती संसत सक्ति हीन विचार विमर्ष करने वाली संस्था नहीं है मलब बोग इतनी भी कमजोर नहीं है और इतनी भी शक्तिसाली नहीं है इस तरह से समझेए संस्थ के विधी निर्माण की पिक्रिया प्रथम बाचन प्रथम बाचन का वोता है ये देखते हैं हम लोग बिधान संबंदी पिक्रिया विधीयक के संसत की किसी भी सभार सभा लोग सभा या फिर राज सभा में पुने स्थापित किये जाने से आरम होती है विधीयक किसी मंत्री या किसी गेर सरकारी सदस्य द्वारा पुर इस्थापित किया जा सकता है विद्यक के प्रवारी सदस्य के लिए विद्यक को पुर इस्थापित करने हेतु सभा की अनुमती प्राप्त करना आवश्यक है कोई विद्यक होगा तो सभा की अनुमती पहले लेनी पड़ेगी यदि सभा विदियक को पूर इस्थापित करने के अनुमती दे दें तो विदियक पूर इस्थापित किया जा सकता है यह प्रकरम विदियक का प्रथम बाचन कहलाता है ठीक है कोई भी विदियक का क्या कहलाता है प्रथम बाचन कहलाता है आगे देखते हैं लोग, दुतिय बाचन की बात हो रही है, इसके बाद एक निश्य तिती को विधियक का दुतिय बाचन प्रारम होता है, उस तिती को विधियक प्रस्तावक इन तीन में से कोई एक प्रस्ताव रखता है, विधियक कौन कों से प्रस्ताव हैं, एक, दो, तीन तीनों प्रस्ताव देख लेते हैं विद्यक प्रवर समिती के विचारार्थ सौंब दिया जाता है जन्मत जानने के लिए प्रस्तावित किया जाता है मतब जन्मत जानने के लिए जन्ता क्यामत है उस पर ततकाल विचार में मश्क किया जाता है अब बात करेंगे हम तर्तिवाचन की, तर्तिवाचन में साधानत है विद्यक के असपष्ट सब्दों को अधिक इसपष्ट करने तता उसे उसमें भासा समंदी सुधार किये जाते हैं, विद्यक पर मत लिये जाते हैं, यदि बहुमत विद्यक के पक्ष में हो, तो सदन के मा तुसरे सदर में वो चला जाएगा अब बात करते हैं बित्य विद्यक के सम्मद में कुछ खास बात है ठीक है तो बित्य विद्यक की बहुत इंपोर्टेंट है उसको लोगसवा में ही पीछ किया सकता है तो उसकी बात कर लेते हैं समिदान के अनुशिद 110 में यह इस द्यक्ष द्वारा ही किया जा सकता है ठीक है लोगसवा का द्यक्ष बताया कि यह पैसे वाली बात हो रही है नहीं हो रही है वित्य विद्यक की बात हो रही है नहीं हो रही है पहरा पॉइंट क्या है वित्य विद्यक राश्पती की अनुमती से प्रस्तावित किये जाएं ये कई बार बात आ चुकी है दूसरी पॉइंट क्या है अब बात करते हैं शंशत का विशेशा दिकार व्यक्तिकत रूप से शंशत का विशेशा दिकार क्या है व्यक्तिकत रूप से बाक सुतंता बोलने की सुतंता है कैद में सुतंतरता दी गई है अब बात करते हैं सामुहिक रूप से क्या सुतंता दी गई है संसत की कारवाही को प्रकाशित करने या ना करने का अधिकार दिया गया है संसत की अंतिरिक मामलों को नियमित करने का अधिकार दिया गया है संसत के गेर सदस्यों को निश्कासित करने का अधिकार दिया गया है संसत की अब मानना हेतु धंदित करने का भी अधिकार दिया गया है संसत को ठीक है अगर कोई उसकी बात नहीं मानता संसत की तो उसके लिए दंड भी प्रस्तावित किया गया है अब very very important राजसवा ठीक है देखो इस राजसवा पढ़ने से पहले हम एक ट्रिक समझ लेते हैं वो क्या है इस ट्रिक है सरला ठीक है सीधा सा नाम है किसी लेडी का नाम है ऐसे याद कर लेजे सरला कोई लेडी है उसका नाम है तो देखी सा से हो गया संसत राज से हो गया से लोग सावा अब से चलते हैं भारती समयदान के वनिखेट असी अब राजसवा से हो गया सेर राज सावा हो गया तो अनुषिएड असी के उनुचार राजСावा का गटन हुआ है रासवा के सदस्यों की अधिक्तम संग्या 250 इसमें 238 तो क्या है निर्वाचिस सदस्य और 12 क्या है आपके मनुनीत सदस्य जिसमें से 12 सदस्य राश्पती द्वारा मनुनीत ये जाते हैं ये मरूनित सदस्य साहित कला, विज्ञान और समाजिक सेवा, समा सेवा से में विशेश योगता रखने वाले होते हैं आगे देखते हैं, राजसवा में उत्तरपदेश में 31, महराश में 19, तमिलाडू में 18, पश्यमंगाल में 16 और बियार में 16 निर्धारित की हैं ये बन सकता है, यूपी का पेपर है, तो राजसवा में राजसवा की सीटों का, अगे चलते हैं आगे चलते हैं लोग अनुपातिक प्रतिनिधित्य उपधिती द्वारा एकल संक्रमनी अमत के आधार पर होता है, राजसवा के सदस्यों का निर्वाचन, ठीक है भारते सम्मिदान के अनुषित 84 के अनुसार राज विधान मंडर या विधान सवा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा मनोनी निर्वाचित जो सदस्यों होती हैं वो राज सवा के सदस्यों का चैन करते हैं अब देखो इसको पढ़ते हैं आगे आरता क्या क्या है पहले qualification क्या होनी चाहिए तो जो आरता है वो अनुछित 84 में राजसभा के सदस्यों की आरता का प्रावधान दिया गया है सबसे पहले वो भारत का नागरिक होना ही चाहिए वह 30 वर्स की आयू पूर्ण कर चुका हो यह जो question है 30 वर्स आयू राजसभा के सदस्यों की मदब नियुंतम आयू कितने ही 30 वर्स तो यह question कैई वार paper में पूछागा है बहुत important question है very very important ठीक है important question है आपके लिए realm आरता बीधारन करता हो जो संसत बिदी द्वारा बनाएगा ठीक है जो भी बिग्टित कभी नहीं होती है ये चलती ही रही ही कभी बिख्टित नहीं होगी रासवा के सदस्यों का कारेकाल 6 वर्ष का होता किते साल का होता मातर 6 साल का होता इसमें से पिर देख 2 वर्ष पर 1 बटत 3 सदस्य सेवानी इम्रत हो जाएंगे मदद 1 बटत 3 सदस्य उस अपनी सेवा से हट जाएंगे इसका उल्ले कौंस में किया गया 85-1 में किया गया है अनुचित 85-1 में इस बात का उले किया गया अब बात करेंगे हम राजसवा की सक्तियों एवं कारियों के बारे में क्या-क्या सक्तियां हैं क्या-क्या कारिया हैं राजसवा के देखो सबसे पहले विधाई मलब कानून बनाने का दिकार दिया गया राजसवा की सक्ति सम्मिधान संसुदन विदेक के संदर में लोकसवा सक्ति के बरावर है बिल्कु सही बित्य विद्यक के मामले में राजसवा को लोगसवा से कम सक्ति दी गई है बिल्कुर सही पढ़ चुके हैं हम लोग इस अंदर में राजसवा को 14 दिन के भीतर विचार कर अपनी राय लोगसवा में बेजनी होगी जो भी अपनी राय होगी वो 14 दिन के अंदर राजसवा में लोग सवा में अपनी मत है वो भीजना होगा या राय अपनी भीजनी होगी उपराशपती के चुनाब में राशवा के सदस्य भाग लेती हैं बिल्कुर सही बात है राशवा में ही उपराशपती को हटाने का प्रस्ताव लाया सकता है अगर उप्राश्पती को अटाना है तो ये काम केवल राजसभा से सुरू होगा लोगसभा से नहीं होगा क्योंकि उप्राश्पती जो होता है वो राजसभा का पदेन सभापती होता है अपातकाल की अबधी में यह एक महा से अधिक है ठीक है? अगर मैंसे क्या है जो भी प्रस्ताव लाएगा वो चौदे दिन होगा या फिर एक महीनी से जादा नहीं होगा इस समय लोग सभा बिक्टित हो तो राज सभा का अनुमोधन कराया जाना जरूरी होता है जब भी महावीयों या किसी को पद से खटाने की बात आईगा उच लोग रहेगा दोनों सदन उसमे वर्क करेंगे अब बात करेंगे हम विसिष्ट सक्तियां क्या क्या है राज सभा के बात राज सभा के पास में अनुछेत 249, ठीक है, 249, कि अंदरगत राजसभा में उपस्तिती एव मतदान करने वाले दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से राजसूची में सामिल किसी विसे को संसदी महत्व को गोशित कर दी सकती है, ज्याद है कि जेल, पुलिस, कानून विवस्ता, स्वास्त, का ही एक बिसे हैं, अनुछेत 200, सुरी, 312, ठीक, उत्रा 312, कि तहत राजसभा उपस्तिती एव मतदान करने वाले दो तिहाई सदस्यों के समर्थन में कोई अखिल भारती सेवा प्रिस्थापित कर सकती है, ठीक है, 300 बारे कि तहत राजसभा कोई भी अखिल भारती सेवा क दुबारा से इस्तापित कर सकती है, अन्य सक्तियां क्या है, राजसभा के निर्वाचित सदस्य राष्टपती के निर्वाचिन मंदन में हिस्सा लेते हैं, बिल्गू सही बात है, राजसभा के सदस्य उप्राष्टपती के चुनाब में भी भाग लेते हैं, राजसवा का पदेन सवापती होता है यह राजसवा की कारवाही के अनुशाषन बनाए रखने के लिए उत्तरदाई होता है उपराश्पती द्वारा कारवाही राश्पती की रूप में करतब्य निर्वहन के द्वरान राजसवा के उपसवापती द्वारा सवापती की रू किसी एक को उपसभापती चुनता है यदि राजसभा के ततकालिन सदस्यों द्वारा बहुमत के संकल्प में पारित हो किये जाए तो उपसभापती को अपना पद छुड़ना होता है ठीक है अगर सब लोग सदस्य मने करते हैं कि उपसभापती हमें यह नहीं चाहिए यह वा निर्भन राजसभा का वह सदस्य करेगा जिसे राष्टपती का नाम निर्देशित करेगा जो भी जिससे भी राष्टपती कह देगा वही इस काम को करेगा अब बात करेंगे राजसभा के विशेश अदिकार विशेश अदिकार क्या क्या दे दी गए वो भी देख लेते ह राजसवा के प्रतिनीदी संसिताथ होने की नाते राजसवा को सम्मिधान के अंतरगत ऐसे अधिकार प्राप्ते है जो लोक सवा को नहीं है अनुचे 249 के अंतरगत राजसवा में मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत तता कुल सदस्ता के पूर्ण बहुमत द्वारा ये गोशित कर सकता है कि राष्ट के हित में यह आवश्यक है कि संसत राजसूची में दिये गई किसी विश्य पर दिधी निर्मान कर सकता है ठीक है राजसवा जो है राजसूची में जो भी विश्य दे रखें उन पर कानून बना सकता है राजसवा के अन्यदिकार क्या क्या दे रखें वो देख लेते हम लोग यह अकिल भारती सेवा इस्थाफित करने से संबंदित है इस प्रस्ताव को उपस्तित तथा मत देने वाले सदस्यों को दो तिहाई बहुमत तथा कुल सदस्यता के पूर्ण बहुमत से ही पारित किया जा सकता है लोकसवा इन दोनों इस्थितियों में तभी काम कर सकती है जब पहले राजसवा संकल्पत की द्वारा उसे कार करने की सक्ति परदान करें राजसवा की परिसंगिये विसेशता है राजसवा की परिसंगिये विसेशता है क्या क्या है वो देख लेते अनुछेद 312 की अनुषार राजसवा में उपस्तित और मत देने वाले सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्पित संकल्प द्वारा यह गोशित किया जाए कि राष्टी हित में ऐसा करना आवश्यक है और समीचीन है जो संसत विधी द्वारा संग जन के लिए उपवंद कर सकेगी तो यह जो राष्ट हित में होना चाहिए तब जो है उस पर कानून वगएरा बनेगा यह मतलम निकल के आ रहा है इस बात के यदि संविधान संशोधन विधेक का संदर्व है तो राजसवा में प्रथक रूप से पारित होना चाहिए अगर मंत्री परशट के सदस्यों को राजसवा में भी लिया जा सकता है मंत्री परशट के जो सदस्यय परथक रूप में राजसवा में कम से कम दो तिहाई सदस्यों का म questo ज़न वनिवार है ठेक है दोतीहाई सदस से जरूरी है अब बात करेंगे हम लोग राजसवा की बास्तिव एस् से है क्या राजसवा करा रासवा को सम्मिधान presents के संसोदन के विशे में लोकसवा के समान सक्तित प्रतान है कैई बार आगयी व्याथ कि यह, राजसवा में मंत्रीओं की निक्ति किया सकती है, इस परंपरा से भी राजसवा के महत्व का आवास होता है कि केंदरी मंत्री प्राय राजसवा में उपस्तित होते हैं, धनमिदेक के संबंद में संब्धान के अनुछेद 109.2 के तहट लोगसवा और राजसवा की सभी या किनी सिफारिशों को सुविकार या असुविकार कर सकती है ठीक है राजसवा किसी को सुविकार करे या ना सुविकार करे वो अनुचित 109 में कहा गया है धन विदेख के संबंद में समिदान के अनुचित 109-103 के अनुसार लोग सबार राज सबार की किसी सिफारिश को सुविकार कर लेती है तो धन विदेक राज सबार द्वारा सिफारिश किये गए रथा लोग सबार द्वारा सुविकार किये गए शंशोदन संजेत दोनों सदनों द्वारा पारित किया समझा जाएगा मतलब अगर वो स्विकार कर लेगी स्विकार करे ना करे वो दोनों बात है उपर वाले में एक सो नो दो में पर अगर स्विकार कर लेते हैं वो तीन में चला जाएगा ठीक है तो स्विकार कर लेती है तो ये बात समझे जाएगी वो दोनों सद्रों से पास हुआ है आगे देखते हैं अनुषेद 109.4 के अनुषार यदि लोकसबा राजसबा की किसी सिफारिश को सुईकार नहीं करती है तो धन विदियक राजसबा द्वारा सिफारिश किये गई किसी संसोधन के बिना दोनों सदनों द्वारा उस रूप से पारित समझा जाएगा जिसमें वह लोकसवा द्वारा पारित किया गया था अब बात करते हैं अनुचिद 113.2 के तहट अनुदान की मांगें लोकसवा में ही मतदान के लिए रखी जाएगा कोई भी अनुदान मदब मांग हो रही है किसी पैसे वगेरा की तो किसमें जाएगी केवल लोकसवा में जाएगी उन्हें अनुमती देने या ना देने तदा वे नरश्ट रकम को कम करने की अनुमती देने की शक्ति लोकसवा को ही है केवल लोगसभा को सारी सक्ती दी गए है, पैसे से लेटेड, राजसभा उन सभी कार्यों को करती है, जो परंपरागत रूप से दुतिय सदन के द्वारा किये जाते हैं, साहेक शाशन विवस्ता में दुई सदना आत्मक विवस्ता पिका आविश्यक है, राजसभा लोगसभ के सहयोगी सदन के रूप में कारे करते हुए, राज्यों के पक्ष में लोगसभा के सम्मुक रहता है, ठीक है, राज्यों के पक्ष में रहता है, जो हमारा राजसभा है, अब बात करेंगे हम लोग राजसभा के महत्व के बारे में, ठीक है, तो राजसभा का महत्व देख लेते हैं फटापट से राज सवा अब राज के हिद के लिए कारण नहीं करती भरन राष्टे हिद को ध्यान में रखते हुए ही कारण करती है। अब आगे बात चलती है लोग सवा के बारे में वेरी इंपोर्टेंट पार्ट सुरू हो रहा है लोग सवा रचना एवं गठन। तो लोग सवा ये कोशिन कई बार बना है। सदस्य राज्यों के मतदान द्वारा प्रतक्ष चुनाप से निर्वाचित किये जाते हैं और 20 सदस्य संगिये राज्यों के प्रतिनिद्व होते हैं। आगे देखते हैं इसके सदस्य जंता द्वारा प्रतक्ष निर्वाचित निर्वाचित से चुने जाते हैं। आवंटन लोग सवा में इस्थानों का आवंटन की पिक्रिया दो रूप हैं। दो तो ऐसे स्थानों का आवंटन होता है। जादा है तो वहाँ पर जो सीटों की संख्या होगी लोग सवा की वो जादा ही होगी, कम नहीं होगी। ठीक है, इस तरह से समझ दीगी है। जंता के द्वारा ही उसके अकॉर्डिंग सीटें दी गए हैं। अब बात करते हैं निर्वाचन। लोग सवा के सदस्य भारत के उन नागरिकों को चुनते हैं जो अठारे वर्स के हों। मतलब सदस्य को कौन चुन पाएगा, जो 18 साल का आदमी उनके लिए वोट कर पाएगा। भारत में 1952 से लेकर अब तक 17 वार लोग सवा चुनाव हो चुके हैं। अब धी, लोग सवा के अगठन अपनी प्रतमतिती से 5 वर्स के लिए होता है। प्रदान मंत्री की सलापर लोग सवा का वेकटन राशपती द्वार पांच वर्स के पूर्वी किया जा सकता है। अगर लोग सवा का वेकटन हो गया है तो 6 माह तक ये अंदर अंदर क्या है द्वारा से चुनाव करा लेने चाहिए। आगे है लोकसवा के बिख्टन का क्या प्रभाव रहता है लोकसवा के समक्ष लंवित सभी विद्यक समाप्त हो जाते हैं जो विद्यक बीच में चल ले होते हैं वो वही की वही रुख जाते हैं राजसवा में लंवित विद्यक जिसे लोकसवा ने पारित कर दिया था वो सम आप तो नहीं होते हैं ठीक है अगर लोगसभा कोई विदेख पारित करके गई है और वो भिख्टित हो गई है तो वो राजसभा में जाएगा और फिर से क्या है वो पास किया जाएगा ठीक है मतलब वो क्या है लंबित नहीं माना जाएगा खतम नहीं होगा लोगसभा का जो 6 मां से ज़्यादा की गैपिंग नहीं होनी चाहिए। जानवे में और अनुसूची तीसरी में कि क्या-क्या सपत हमें लेनी है उन सदस्यों को। लोगसवा के अद्यक्ष का निर्वाचन लोगसवा के सदस्यों द्वारा ही किया जाता है। जो भी क्यानाम अद्यक्ष होगा उसी के सदस्यों द्वारा ही उसका क्या होगा लोगसभा के सदस्यों का निर्वाचन जो भी निर्वाचन होगा अद्यक्ष जो बनेगा वो कौन बनाएगा लोगसभा के सदस्यों ही बनाएंगे लोगसवा अध्यक्ष के निर्वाचन कीतिती राष्टपती द्वारन निर्धारित कर इसकी सूची लोगसवा के महासचिप को दी जाती है लोगसवा का अध्यक्ष लोगसवा के सदस के रूप में सपत लेता है ना कि अध्यक्ष के रूप में ये भी important question है कि जो लोगसवा का अध्यक्ष होता है वो सपत कैसे लेता है क्या लोगसवा का अध्यक्ष सपत लेता है नहीं लेता है अगर वो सपत लेगा तो वो किसके रूप में लेगा सदस्य के रूप में लेगा ना कि अध्यक्ष के रूप में कारेकारी अध्यक्ष के रूप में उस व्यक्ति को नामदज किया जाता है जो लोकसवा में बरिष्ट होता है कारेकारी अध्यक्ष किसे बना जाता है जो बरिष्ट आदमी होगा उसे कारेकारी अध्यक्ष बना जाएगा बेतन भत्ते एवं पदादेकार लोगसवा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को दिये गए बेतन भत्ते संसद विधी द्वारा निर्धारित किये जाते हैं लोगसवा के अध्यक्ष को राजसवा के सवापती उपराश्णपती के समान मासिक बेतन वा भत्ते मिलते हैं मतलब बरावर ही माशिक बेतन वावत्ते मिलते हैं चोधे मई 2002 को संसत द्वारा पारित एक शंसोधन विद्यक के अनुसार यदि लोगसवा के अद्यक्ष की मृत्ति हो जाती है उसके पद पर बने रहने के दोरान तो उसकी पतनी या फिर पती अगर लेडिज है तो फिर पती की बात होगी या फिर परिवार को पेंशन, आवास और स्वास्त सुवधाय मिला करती है अद्यक्ष और पाद्यक्ष निमलकित इस्तियों में से अपने पद से मुक्त हो जाते हैं कैसे हो जाएंगे वो अपने पद से हट जाएंगे वे राज सभा की सदस्ये बन जाएंगे अध्यक्ष या उपाद्यक्ष अपने पदों से त्याक पतर देते हैं बनद आप खुद छोड़ दें यदि लोगसभा के सदस्यों के बहुमत से पारिद संकल्प द्वारा अपने पद से हटा दिया जाए अगर लोगसभा के सदत से मिलकर के उसके पद से हटा दें तो भी लोगसभा के अध्यक्ष और पाध्यक्ष हट जाए अब हम बात करेंगे लोगसभा की अध्यक्ष की सक्तियों के बारे में चलिए धेख लेते हैं सक्तियां क्या-क्या हैं लोगसभा के अध्यक्ष की, वेवस्ता संबंधी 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 नियमों की व्याख्या करना, अगर कोई गलत तरीके से अपनी बात कह रहा तो उसको बताना कि भई ऐसे नहीं, ऐसे कहना, यहां तक आपके नियम है इतने म नहीं आपको बोलना है, निरिक्षर तता भर्तसना सक्तियां, संसदिय समितियों की अध्यक्षता करता है, संसदिय समितियों की अध्यक्ष को निर्देश देता है, सदन में बोलने के लिए सदन के सदस्यों को अनुमती देता है, कि क्या था भई आप तुम बोलिए इस तरह स प्रशासन संबंदी सक्तियां, क्या-क्या प्रशासन संबंदी सक्तियां, वो भी हम देख लेते हैं फटा-फट से, लोगसभा के सचवाले पर नेंतर रखता है, लोगसभा के सदस्यों के लिए आवास है, अन्यस्व विधान उपलब्द कराता है, संसदी समीतियों के अभिल की सुरक्षा रखता है राज बिधान मंडल अब बात आ गई है राज बिधान मंडल की देख लेते हैं समिधान के भागच है कि अनुछेद 168 से 212 तक बिधान मंडल का प्रावधन किया गया है केंद के तहत राज्यों में भी संसदिय प्रणाली को अपनाया गया है राज बिधान मंडल राज सरकार की बिधाय का होती है जिसमें राज बिधान परिशद और बिधान सवा होती है ठीक है तो 168 में क्या हो गया हमारा बिधान मंडल हो गया आप ये याद रखेंगे ये question direct बन सकता है कि किस article में विधान मंडल का उलेख है तो 168 में ठीक है बर्तमान समय में केवल 6 राज्ये ऐसे हैं जिनमें 2 सदनात्मक बेवस्ता है अर्थात विधान सभा और विधान परिशत को अपनाए गया है ये राज्य कौन-कौन से वो देख लेते हैं फटा-फट से हम लोग फश नमबर पे करनाटक, महाराष्ट, आंधप्रदेश, तेलंगाना, उत्तप्रदेश और बिहार इन 6 राज्यों में क्या है हमारी विधान परिशत भी है और विधान सभावी मदलब 2 सदनात्मक बेवस् भी तीनों लाइन से हैं ठीक है आप देखो 168 में क्या हो गया हमारा विधान मंडल हो गया पर 169 में हमारा क्या हो गया विधान परिशत हो गया ठीक है तो आगे चलते देखते हैं फटा-फट से समिधान के अनुशेद 169 मलब की 179 के अंतरगत विधान परिशत के निर्माण तता उतसादन की पिकलिया निमलखित प्रकार से की गई है राजद्वारा विधान सभा के दो तेहाई बहुमत से विधान परिशत के गठन तता उतसादन का संकल्प की पारित कर संसत के पास भ बिधान परिशत बनाते हैं तभी वो बनेगी बिधान परिशत के निर्माण अवा समाप्ती की अंतिम शक्ती संसत के पास है तब अश्या संसत उसे साधान बहुमत से पारित कर दे तो बिधान परिशत के निर्माण एवं समाप्ती की प्रिग्रिया पूरी हो जाती है ऐसे राज्य जिन्होंने विधान परशद को समाप्द कर दिया है ठीक है वजब पहले यहाँ पर विधान सवा थी अब नहीं है कौन-कौन से है एक तो है सबसे पहले पंजाब पश्चिम बंगाल आंद्रप्रदेश और तमिल्नाडू पहले यहाँ पर विधान परशद थी अब ठीक है अब बात करते हैं विधान परशद की सरचना के बारे में समिधान के अनुशेद 171 के अनुशार किसी राज्य की विधान परशद में सदस्यों की कुल संख्या विधान सवा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होनी चाहिए मतलब एक तिहाई से जादा नहीं होनी चाहिए सम्मिधान के अनुछेद 171.3 में निरदेश्ट रीती के अनुसार विधान परशद के सदस्यों के निर्माणक इस प्रकार होता है कैसे कैसे होता है विधान परशद का वो देख लेते हैं फटाफट से एक तिहाई सदस्ये राज्य की इस्थानिय संसथाओं, नगर पालिकाओं, जिला बोड से मिलकर एक निर्वाचन मंडल द्वारा चुने जाते हैं एक गोटे तीन सदस्ये बिधान सवा के निर्वाचन सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं बटे बारे सदस्य वाके रहने वारे निवासी बिश्व विध्याले की इसनातकों द्वारा चुने जाते हैं कम से कम तीन वर्स से पढ़ा रहे हैं ठीक किसी इस विध्याले में एक बटे छे सदस्य राजपाल द्वारा मनोनीत किये जाते हैं जो की राज की कला विज्ञान स ताहित्य समासेवा सहकारिता से जुड़े हों, ठीक है, तो इन सब को जोड़ेंगे, एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा बारे, एक बटा छे, इन सब को आप जोड़ेंगे, तो आपका क्या हो जागा, 100% हो जाएगा, सोरी, बन हो जागा, टोटल पार, ठीक है, आगे देखते हैं राजपाल द्वारा मनुनित एक बटे च्छ सदस्य और विधान मंडल द्वारा निर्वाचित एक बटे तीन सदस्यों को छोड़कर विधान परशत के सेस सभी सदस्यों को प्रादेशिक निर्वाचन छेत्रों में चुने जाते हैं यह छेत्र संसत की विधी के आदिन निर्दारित किये चाहते हैं अब बात करेंगे अवधी के बारे में विधान परशत की अवधी यह एक इस्थाई सदन है समिधान के अनुशेद 122 में यह प्रावधान किया गया है कि विधान परशत किसी भी कभी भी भिगटित नहीं होगी यह भी एक तरसे राजसवा की तरह है परतेक दो वर्ष बाद एक बटे तीन सदस्य सेवानी ब्रत हो जाएंगे और उतने ही नए सदस्यों का निर्वाचन कर लिया जाएगा फिर से उतने ही आदमी आ जाएंगे आगे देखते हैं बिधान परशत का परतेक सदसे 6 वर्ष की सदस्यों हासल करता है किन्तु त्याक पत्र वा मृट्यू की स्थिती में निर्दार तवदी से पहले वे अपने पत से हड़ सकता है आरता क्या क्या है भारत का नागरे को 30 वर्ष ठीक है इसका भी मोक्या है एज कितनी तीस वर्स है राजसभा की भी तीस है और यहां की भी तीस है मानसिक रूप से बिक्रत नहीं होना चाहिए नियाले द्वारा उसे पागल गोशित नहीं किया जाना चाहिए आगे देखते हैं बिधान परश्ट की सक्तियों और हम कार्यों के बारे में बात कर लेते हैं यह केंद्रवार राजसभा की समकक्ष वाली इस्तिती में है कोई भी विदेख बिधान मंडल के दोनों सदनों में अर्थात बिधान परश्ट वा बिधान सभा में पारित होने के बाद ही राजिपाल की स्विकृति से कानून बनेगा सामान विदेग को किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है परंतु इस संदर में अंतिम शक्ती विधान सवा के ही पास है विधान सवा द्वारा पारित विदेग को पहली बार में विधान परशद में तीन महा तक के लिए रोका जा सकता है किन्तु विधान सवा द्वारा अगर पुने विद्यक को पारित किया जाता है तो सामान विद्यक को विधान परशद एक महा के लिए रोक सकती है इस प्रकार विधान परशद सामान विद्यक को केवल चार महा तक ही रोक सकती है धन विदियक की संदर में विधान परिशद द्वारा उसे चौदे दिन तक ही रोका जा सकता लगवक राजसवा जैसे ही नियम है ठीक है यहाँ पर बस चार महा की बात आईए महाँ पर छे माता ठीक है आगे है विधान सवा यह राज्य विधान मंडल का लोक प्रिय सदन है अब बात आगे है विधान सवा की वेरी इंपोर्टेंट पार्ट है ठीक है यूपी में हमारे में क्या है विधान सवा और विधान परिशद दोनों है ठीक है अब बात करते हैं विधान सवा की तो ये लोक प्रिय सदन है कैसा प्रिय सदन है लोक प्रिय सदन है ठीक है ये कैसा है लोक प्रिय सदन है अब बात करेंगे हम लोग इसकी सरचना के बारे के अनुचित 170 के अनुचित किसी राज्य के विधान सवा कि सदस्यों की अंतिम संख्या 500 तदा नियूंतिम संख्या 60 हो सकती है मैक्जिमम कितनी होगी 500 और नियूंतिम कितनी होगी 60 होगी समिदान के उनचे 371 की विभिन खंडों में कुछ राज्यों को विशेश प्रावधान प्राप्त हैं जिसके तहत कहीं कहीं सदस्यों की संख्या 60 से कम भी है, ठीक है, मिनियम बैसे 60 होने चे पर कहीं कहीं राज्यों में कितनी है, 60 से भी कम है, चुनाब की विदी क्या है, बिधान सवा के चुनाब की प्रणाली ठीक वैसी ही है, जैसी लोग सवा के चुनाबों की है, अर्थात विशेश बंद वाले राज्य कोन कोंसे एक तो है नागालेंड और एक है सिक्किम। नागालेंड सिक्किम में राज्यों के विधान सवाओं के कुछ सदस्य परुक्ष रूप से भी चुने जाते हैं। आरक्षण की बात कर लेते हैं। अनुषे 332 के अनुसार प्रतिक राज्य की विधान सवाओं के सदस्यता के लिए अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जन जातियों को राज्य की जनसंख्या के अनुपात के अनुसार आरक्षण दिया गया है। ठीक है आरक्षण उनको दिया गया है। बिदान सवा की अवधी क्या क्या है? बिदान सवा की अवधी पाँच वर्स है जिसकी गर्णा बिदान सवा के प्रथम अदिवेशन की तारिक से की जाती है। यदि राज़िपाल उचित समझे तो वह पाँच वर्स की अवधी से पहले बिदान सवा का बिख्धन कर सकता सामन्त है ऐसा राज्य बिधान परिशित की सला पर राज्य पाल द्वारा किया जाता है अब बात करेंगे हम बिधान सवा के बिगटन की अन्यशक्तियां क्या क्या है सम्मेदानी विफलता के आदार पर राश्पती द्वारा राश्पती सासन लागू होने पर अनुचे 356 मतलब अगर अनुचे 356 के तहत राश्पती सासन लग जाता है तो विदान सभा का क्या हो जागा बेटन हो जागा तूट जाए खतम हो जाए सम्मेदान के अलचे 72 के तहत ये प्यवस्ता की गई है अगर कोई विशम परस्तिदी आ जाती है कोई प्रावलम आ जाती है तो इसकी अबदी भी बढ़ाई जा सकती है सदसेहितु आरता है, आरता क्या-क्या है, मतलब क्वालिफिकिशन क्या है वो देख लेते हैं अनुशेद 173 के अनुसार विधान सवा के सदस्यों की आरता क्या-क्या दी गई है वै भारत का नागरेक हो, ठीक है दिवाली या पागल ना हो 25 वर्स की आई हो, ये कोशिन भी बनता है, 25 साल रखे गई है ठीक है विधान सवा के, विधान शवा के लिए विधान सवा की सकती अवंकारे क्या-क्या है, वो देख लेते हैं फटा-फट से हम लोग विधान सवा को राज सूची के सभी विश्यों पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त है, साथ ही विधान सवा समवर्ती सूची के विश्यों पर भी कानून बना सकती है, समवर्ती सूची पर भी कानून बना सकती है बरतमान समय में राजसूची के 61 तथा समवर्ती सूची के 52 बिशे हैं राजसूची के 61 और समवर्ती सूची के 52 बिशे हैं बिधान सवा में ही पेश किये चाहते हैं। वित्य वर्स के प्रार्म होने से पहले राज का बार्शिक बजट बिधान सवा में प्रस्तुत किया जाता है। बिधान सवा की स्विकृती से ही राज सरकार कोई कर लगा सकती है। पूरी विधान सवा कहेगी तभी राज सरकार के द्वारा कोई नया करण लगेगा, टेक्स लगेगा, अब बात करते हैं सत्र, सत्रावसान और विगटन के बारे में, सत्र आहुद करना, अंचेद 173-1 के तहट राज जिपाल समय समय पर विधान मंडल के प्रतेक सदन को ऐसे समय तता इस्थान का अदिवेशन के लिए भुलाएगा, जिसे वह उचित समझेगा, सत्र की अंतिम बैटक तता सत्र की पहली बैटक के बीच अधिक्तम 6 मां का अंतराल जरूर होना चाहिए, ठीक है, जो बैटक हो रही है और अगली लाश्ट वाली होगी उसके बीच में 6 महиной का गैपिंग होनी चाहिए, अब बात करेंगे हम राज-पाल के अभीवाशन के बारे में, अनुछेद 176 के तहर्त राज-पाल विधान सभायों के चुनाप के पशात पहले सत्र की सुरुवात पर वित्तिय वर्ष के पहले सत्र की सुरुवात के अवसर पर विधान सभ को संबोधित करता है जहां विधान परिशत हो वहां दोनों सदन होते हैं केवल वो विधान सबाव करता है पर अगर दोनों सदन की बात जहां पर जैसे यूपी है तो यूपी में दोनों सदनों को वो संबोधित करेगा इस्तगन इस्तगन को इस्तगित करने की सकती सदन के पीठा सेन अधिकारी के पास होती है इस्थगन द्वारा सदन की बैटक को कुछ मिनिटों घंटों तता कुछ दिनों के लिए निलंबित किया जा सकता है एक कुछ घंटों मिनिटों के लिए निलंबित किया जा सकता है यदि पीठा सेन अधिकारी द्वारा सदन को इस्थगित करने के उपरांत पुने एकत्रित होने के संदर्में के समय में तिथी की घोशना नहीं की जाती है तो सदन अनिशित काल के लिए इस्थगित माना चाता है अब बात करेंगे बिगठन के बारे में जहां एक तरफ सत्रावसान सदन के सत्र को समाप्त करता है तो वहीं दूसरी तरफ बिगठन सदन को समाप्त कर देता है मतलब सत्र को समाप्त करेगा ये क्या है वहीं दूसरी तरफ बिगटन सदन को समाप्त कर देगा समिदान के अनुच्छेद 174.2 के तहट बिधान सभा के बिगटन की सक्ति राजपाल को दी गई है आगे बात करेंगे कारेकाल पूरा होने पर बिधान सभा बिगटित हो जाती है ठीक है कारेकाल जैसी फिनिश होगा तो क्या होगा बिधान सभा बिगटित हो जाएगी सरकार को जनादेश लेने की जरूरत महसूस होने पर राजपाल द्वारा बिधान सभा का बिगटन किया जा सकता है अब बात करेंगे विधान मंडल के पता दिकारी के बारे में इसके बारे में पड़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्काईर कर लिजे कमेंड कर दीजे और कमेंट करके मुझे यह बताए कि यह session आपको कहसे लग रहा और किस से related कहसे session आपको चाहिए कौन सी बुक का चाहिए, क्या सेसन आपको चाहिए, ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं, विधान मंडल के पदाधिकारी के बारे में, समिधान के अनुचित 178 के तहट प्रतेक बिधान सवा के दो प्रमुक अधिकारी अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, इसी प्रकार दूई सद्नात्पक विवस्ता वाले राज्यों की बिधान परशद में सदस्यों में से दू सदस्यों को करम से सवापती और अनुचित 182 के दो में ये प्रावधान है कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अनुपस्तिती में अध्यक्ष की रूप में वेवेक्ति कारे करेगा जो बिधान सवा द्वारा इस कारे के लिए निद्रिश्ट किया जाएगा, मन्दब बिधान सवा जिस आदमी को कुबले फिर वो काम करेगा सारे बहुमत के दोरा, सामनत है बिधान सवा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष तब तक अपने पदों पर बने रहते हैं जब तक बिधान सवा का बिगटन ना हो जाए, ठीक है अपने पदों पर बने रहेंगे जब तक वो खतम नहीं हो जाएगी, अब अब बात करेंगे हम पधा दिकारियों के पद से मुक्ती की इस्तिती के बारे में वो कैसे अपने पद से हट सकते हैं। राश्पती की पूरवा नुती के बिना राज सूची के कुछ विश्यों पर विधान मंडल कानून नहीं बना सकता। की बिधान सभाव क्या कर देगा भंग कर देगा। अब बात करेंगे हम गण पूर्ती ठीक है गण की पूर्ती कैसे होती है। सम्मिदान के अनुचेत 189 थेड मतलब 189 के अनुसार जब तक प्राज का विधान मंडल अनिथा उपवंद ना करें। तब तक अधिवेशन गटित करने के लिए गण पूर्ती के दस तता सदन के सदस्यों की कुल संख्या का दसमा भाग इन दोनों में से जो भी अधिक होगा की आवशक्ता होती है। मतलब 10 सदस्यों हो या फिर क्या करेंगे कुल संख्या का दसमा भाग लिया जाएगा तो जो भी ज़्यादा होगा वो लिया जाएगा। गणपूर्ती के अभाव में सदन का इस्तगन या निलंबन कर दिया जाता है। तब तक गणपूर्ती की रीती पूरी नहीं हो जाएगी। ठीक है ना हो जाएगी। अब बात करते हैं राज्यों की निधियों के बारे हैं, very important. राज्य की संचित निधी, अनुछे 266 में ये प्रावदान किया गया है संचित निधी का, राज्य सरकार को प्राप्त होने वाला सारा राजस्यzt रिन अदायकी से प्राप्त होने वाला सारा धन, इसी में जवाब होता ऐसमें संचित निधी में, राज बिधान मंडल द्वारा बेन योग तथा या अनुरूप उरूपक अनुदान सम्मंदी अधिनियम पारित करने पर राज सरकार इस निधी से पैसा निकाल सकती है अब बात करेंगे हम राज का लेखा लोक लेखा क्या है अनुचेद 266 के दूसरे अनुचेद में ये प्रावदान किया गया कि संचे निधी में सामिल राशियों के अलावा सभी सारजनिक राशियों में जमा होती है इस खाते में धन निकालने के लिए सरकार को बिधान मंडल की मंजूरी आवशक नहीं होती है अनुचेद 267 में ये प्रावदान है कि कि किसी अकास्मिक खर्चे के लिए प्रयोग किये जाने वाली निधी को बोला गया है राज़िपाल की ओर से राजसरकार वा बित्य सचिव इसका स Н seinen चालन करते है राज़िपाल उनको पर्मिशन देता राजसरकार इस काम वो करती है और बित्य सचिव करता है अब बात करेंगे हम विधान मंडल के मंत्रियों और महा दिवक्ता के बारे में चलिए देखते हैं फटाफट से इस बात को भी समिदान के अनुछेद 177 और अनुछेद 194 में मंत्रियों एवं महादिवक्ता का अधिकार का प्रावधन दिया गया है महादिवक्ता किसी सदन की कारवाही में भाग ले सकता है यदि वह किसी समिती का सदस है तो उसमें भी भाग ले सकता है परन्तु अपने मत्त का प्रियोग नहीं कर सकता है मत्त वो बोट नहीं डाल सकता पर अपना राय वगरा सब कुछ दे सकता है पर उसका बोट काउंट नहीं हुगा हाला कि वह विचारों को जरूर प्रकट कर सकता है मंत्री किसी भी सदन की कारवाई में भाग ले सकता है चर्चा में भी कर सकता है लेकिन मतदान उसी सदन में करेगा जिसका वे सदस है अगर लोग सबा का सदस है तो लोग सबा में मतदान करेगा राजसवा का सदस्य तो राजसवा में मतदान करेगा ठीक है विधान सवा का तो विधान सवा विधान परशद का तो विधान परशद में मतलब जिस सदन का है मंत्री उसी सदन में अपना बोट डालेगा किसी और में नहीं भाग लेगा पर हाँ अपनी बात को रख सकता है ठीक है तो यहां तक हमने यह session complete कर लिया है राजसवा, लोकसवा, बिदानसवा बिदानपरशत, संसत के बारे में सब कुछ पढ़ लिया हमने अब हम क्या करेंगे कि इसका तुलनात्मक मल्दप की इन तिचारों का अंतर देखेंगे इन में क्या क्या अंतर है, टेवल के माद्यम से देखेंगे तो वो next वीडियो में आएगा जब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी लाइक कर लिजी, शेयर कर लिजी और कमेंट करके जरूर बताएगी ये सेशन कैसा लगा ठीक है और next वीडियो आपको जल्दी ही मिल जाएगी thanks for watching वीडियो, take care, bye bye, धन्यवाँ